हिलो फ्रेंज मैं अनामी का मेरे किचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंज आज मैं थेकुआ यानी की खजूर की रेस्पी लेकर आए हूँ इसे बिहार में बहुत ही प्रशीत माना जाता है ये खास कर्छठ पूजा का प्रशाद है पर ऐसे भी लोग कहीं सफ़ड में जाना हो या अपने बच्चों के लिए नास्ते के लिए बना के रखते हैं ये रेस्पी बहुत ही आसान है और लॉंग टाइम तक रुखता है तो चलिए हम वीडियो को लाट तक देखते हैं अच्छी लगे तो प्लीज मेले चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जिरूर कीजिए ठेक हुआ आने की खजूरी बनाने के लिए हमने लिया है यहां पे इस बॉल से एक बॉल आटा आधा बॉल हम लिये हैं हे रवा इसमें हम लिये हैं एक छोटी कटोरी शक्कर तो मीठा आप अपने नुशार थोड़ा सा कम या जादा कर सकते हैं पर यह माप सही है यह जादा मीठा होता है और नहीं फीका लगता है हम बीच में थोड़ा सा ऐसे स्पेज करके और मोयन डाल लेंगे तो मोयन मैं आपको बता देती हूँ कैसे मापा जाता है इसकी तो आधी कटोरी हमने डाला है पर मैशने के बाद इसकी हम मुठी बना के आपको दिखाएंगे अगर अपनी मुठी बन जाती है तो हम समझेंगे कि अपनी खजूरी के लिए अच्छे से मोयन पर चुका है तो हम मैश के दिखाते हैं आपको मोयन को अच्छे से मैशना बहुत इंपोर्टेंट होता है तभी अपना खाष्टा एकदम बाड़ी बड़ी तयार होता है तो आप देख लीजिए हमने इसका मुठी बाधा तो अच्छे से बन गया यही पहसान है अच्छे मोयन का अब हम इसमें थोड़ा सा पानी क्योंकि खाजोडी यानि की बिहारी एस्टाइल ठेक हुआ का कोई डो तयार नहीं होता है इसे हल्का सा यानिकि बैंडिंग के लिए पानी डाला जाता है तो यहाँ पे हम ने दिला हम przewiren prosecutors के हम इसे तैयार कर रहे हैं क्योंकि जब अपनी सुगार पिग लेगी यानिकी मैं बंधने लगता है, तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके तयार करेंगे, क्योंकि जादा हो गया तो फिर इसे अच्छे से खजूर तयार नहीं होता है, तो हमने दोनों हाथों से इसे ऐसे मसल मसल के अपना डो तयार किया है, आप देख सको हैं, इसे हमने साना नहीं है, बिल और यही है अपनी ठेक हुआ यानि कि खजूरी का लोई तो ऐसे ही हम दोनों मुठी से भी कर सकते हैं साइज का आपका ध्यान रखना है बड़ा बनाना है तो बड़ा लोई लेजिए और छोटा तो छोटा लेजिए चलिए हम सभी लोई तयार करके आपको दिखाते हैं में दोनों साइट खांसे बने होते हैं तो यह लंबा वाला खोजूडी का है और यह गोल वाला थेकुआ का है तो हम सबसे पहले इसको ग्रीस करेंगे एक से दो डॉब तेल डालके और हम इसे हलका सा हैसे ग्रीस कर लेंगे अब हम एक लोई लेंगे और हठेली की मदद से इसे प्रीस करते हुए अपना खजूर तयार करेंगे खाश्टा भी करते हैं, खजूरी भी करते हैं, कहीं पे ठेकुआ भी करते हैं तो यहां पे मैं आपको बता दे रही हूँ ये बिहार का छठ का प्रसाद का बहुत बड़ा important recipe है छठ के प्रसाद में ये बनाया जाता है वैसे भी हम खाने के लिए बनाते हैं तो छठ में इसका काफी महत बढ़ता है और ऐसे भी हम अपने घर में नास्ता के लिए बना के रखते हैं तो देखिए कितना अच्छा फूल उभड़के आया है, ऐसे हम सभी खजूरी तयार करके गैस के तरफ चलते हैं, तो हमारा खजूर तयार है और गैस पे हमने यहां पे तेल भी गड़म होने के लिए रख लिया है, अब हम एक एक खजूरी को अंदर छोड़ देंगे, इसमें के ना तेल को ज्यादा गड़म करना है, और नहीं ठंडा रखना है, मेडियम तेल गड़म होना चाहिए अपना, और एक बैच में जितना आ सके उतना हम डाल के फ्राई करके फिर आपको दिखाते हैं, तो हमने एक साइड से इसे दो तीन मीन तक पका लिया है, आपको फ्ली कोड़ी गिल्ली नहीं होती है, हम सुखा सुखा तयार करते हैं, तो हम यहाँ पे सथी तजूरी उलट लिये हैं, और दूसरी साइड से भी हम 3-4 मिनट मेडियम फ्लेट पे से तबाब को दिखाते हैं, तो आप देख सकते हैं, हमने उलट पलट के इसे 12-13 मिनट तक किरा देंगे और अपने खरजूरी को दिशाओट कर लेंगे, तो आप इसकी खुबसूरती देखिए, खाने में तो स्वादिष्ट होता ही है, चलिए हम सभी खरजूर निकाल के आपको दिखाते हैं, तो आपने देख लिया, खरजूर बनाना कितना आसान है, यानि कि ठेक हुआ बनाना, फ्रेंड्स ये खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है, इसे आप बना के महीना दिन तक डबा में भड़के खा सकते हैं, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेर कीजिए, कॉमेंट करना मत भूलिए, ध झाली लग्स